आज हम बात करेंगे नेक्स्ट जनरेशन फोर्ड एंडेवर के बारे में टॉपलिस प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई नई वीडियो देखने के लिए फोर्ड ने अपनी न्यू आने वाली एंडेवर जिसको ग्लोबली एवरेस्ट के नाम से जानते हैं मार्च फर्स्ट को लॉंच हो जाएगी और आपको बताते हैं कि फोर्ड इंडिया में अपना प्रोडक्शन दुबारा से शुरू कर सकती है और न्यू एंडेवर इंडिया में लॉंच कर सकती है इस गाड़ी की लुकिंग की बात करें तो इस गाड़ी का थोड़ा ही रिवेल करा गया है जैसा कि इसका फ्रेंट में C-shaped LED DRS मिले की ग्रिल एंड अलोई वील डिजाइन चेंज कर दिया गया है फोर्ड ऑस्ट्रेलिया में अनाउंस कर दिया है फोर्ड एवरेस्ट की लॉंचिंग डेट जो की मार्च फर्स्ट को लॉंच हो जाएगी इस गाड़ी की लुकिंग जो है वो काफी हद तक रेंजर पिक अप जैसी होकी इसमें उसी तरह ही लाइट सिगनेचर विद्धा C-shaped LED DRS जिसको टू क्रॉम बार्स कनेक्ट करते हैं गिरिल से काड़ी का बंफर भी काफी अलग है इसमें आपको न्यू अलोई वील भी मिलेंगे काड़ी के इंटिरियर की बात करें उसकी अभी तक तो कोई इमेज सामने नहीं आई है लेकिन इसका इंटिरियर आपको रेंजर पिक अप की तरह ही मिलेगा इसमें आपको वल्टिकली ओरियंटिड टच स्क्रीन इंफोटेन्मेंट इंफोटेन्मेंट सिस्टम डिजिटल द्राइवर डिस्प्ले, 360 डिगरी कैमरा, प्रीमियम, अब होल्स्टरी एंड पावर्ड फ्रेंट सिट्स और सन्रूफ भी मिलेगा इस काड़ी के इंजिन की बात करें फॉल्ड इसमें टर्बो डिजल इंजिन, V6 पैटरूल ओप्शन और इसके लावर टर्बो पैटरूल इंजिन भी देगी और 4x2 एंड 4x4 ड्राइव ट्रेंड इसके साथ आपको मैनवल और अटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन का ओप्शन भी मिलेगा इंजिन के साथ